बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे what is the difference between turbocharger and supercharger. ठीक है, तो हम सबने टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक इंजन जो है वो पढ़े हैं। इंजन में बेसिकली क्या होता है कि इंजन में जो हमारे पेट्रोल इंजन है उसमें इनटेक में फ्रेश एयर और फ्यूल जो है, पेट्रोल जो है वो कार्बोरेटर से आती है और ये इंजन में पिस्टन लगा होता है सिलेंडर में, वो उसको कंप्रेस करता है, मीन उसके प्रेशर को बढ़ाता है। तो उसके प्रेशर की वजह से स्पार्क प्लग उसको इग्नाइट कर लेता है, जिससे हमें पावर जो है, पावर स्ट्रोक मिल जाती है और इसकी वजह से क्रैंकशाफ्ट जो है रोटेशन शुरू करता है। और ये क्रैंकशाफ्ट का जो पावर होता है, जो टार्क होता है, हम इंजन के जो ड्राइव होती है, इंजन के जो गियर बॉक्स होता है, उसको हम फिर फ्लाई व्हील के ज़रिए से उनको ट्रांसफ़र कर देते हैं। ठीक है, अब इंजन का मेन काम यह है कि इसी इनलेट फ्यूल को कंप्रेस करना है इसने, तो कंप्रेशन की वजह से इसका प्रेशर इसने बढ़ाना है। जितना इसका प्रेशर ये ज़्यादा बढ़ाएगा उतना ही हमें पावर स्ट्रोक में जो है ज़्यादा पावर मिलेगी। ठीक है, अभी इस कंप्रेशन को हम हम इंक्रीज़ करना चाहते हैं। मैं कहता हूँ कि इंजन को पहले से मैं कंप्रेस एयर और कंप्रेस फ्यूल दे दूँ। ठीक है ना, अगर मैं इसी इंजन को कंप्रेस एयर दे दूँ तो फ़ायदा क्या होगा कि ऑलरेडी कंप्रेस एयर इसको मिली होगी, मतलब उसका प्रेशर ज़्यादा होगा और ये भी उसको कंप्रेस और भी कंप्रेस कर लेगा, तो मीन इसका प्रेशर काफ़ी काफ़ी हाई हो जाएगा। जब इसका प्रेशर जो है ज़्यादा हो जाएगा तो हमें पावर स्ट्रोक में ज़्यादा पावर जो है मिलेगी बनिस्बत उस एयर के जो ऑलरेडी कंप्रेस ना हो। ठीक है, तो इंजन को मैं ऑलरेडी कंप्रेस एयर दे दूँ, उसके लिए मैं एक मैकेनिज़्म अभी हम डिस्कस करेंगे जिसको हम कहते हैं turbocharger और supercharger. ठीक है, तो दोस्तों turbocharger का डिफिनीशन ये है, it is use to suck more quantity of air, compress that air and increases its pressure. It is basically a compressor. Turbocharger जो होता है वो एक कंप्रेसर होता है। ठीक है ना, अभी उसका काम क्या है कि ये एयर को सक करेगा, उस एयर को कंप्रेस करेगा, मीन्स उसके प्रेशर को बढ़ाएगा और वो प्रेशराइज एयर ये फिर इंजन को देगा। ठीक है, इंजन क्या करेगा फिर उसको और भी कंप्रेस करेगा, तो उससे जो हमें पावर स्ट्रोक मिलेगी उसकी पावर जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, तो ये इसका ब्लॉक डायग्राम की तरफ अभी आते हैं। अभी turbocharger में मेन एक कंप्रेसर होता है, एक टरबाइन होता है, एक इंजन होता है। ठीक है, जितने भी हमारे इंजन होते हैं अगर उसमें हम टरबाइन turbocharger को इंस्टॉल करेंगे तो उसमें हम ये तीन चीज़ें उसका लगाना ज़रूरी है। सही है, अभी इसकी ब्लॉक डायग्राम को हम डिस्कस करेंगे तो इससे आप लोगों को आसानी से जो है समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो turbocharger में क्या होता है कि एक कंप्रेसर होता है, उसके बाद कंप्रेसर क्या करता है, उस इनलेट एयर को एटमॉस्फेयर से सक कर लेता है। तो ये कंप्रेसर होता है उसको कंप्रेस कर देता है, ठीक है। जब वो कंप्रेस एयर इससे इसके एग्जिट पे आती है तो ये कनेक्शन जो होता है वो इंजन के इनलेट वाल के साथ जो है कनेक्ट होता है, ठीक है। सक्शन तो इंजन के ये इनलेट वाल पे इंजन को जो सक्शन एयर आती है वो ऑलरेडी कंप्रेस होती है। इंजन इसको सक कर लेता है, जब ये बॉटम डेड सेंटर पे होता है तो वो इस इनलेट एयर को सक करता है, ठीक है। फिर जब इंजन का जो कंप्रेशन स्ट्रोक होता है, मीन्स कि ये बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर की तरफ जाएगा तो ये इंजन का सा जो पिस्टन है उसी प्रेशराइज एयर को और भी कंप्रेस कर लेगा। तो जो हमें यहाँ पे इग्निशन मिलेगी और उसे जो पावर स्ट्रोक मिलेगी उससे इंजन की पावर इंजन के पावर में जो है इंक्रीज़ आ जाएगी, ठीक है। अभी दोस्तों जो इंजन कंप्रेशन स्ट्रोक और फिर पावर स्ट्रोक, उसके बाद एक फोर्थ स्टेज होता है, उसको हम कहते हैं एग्जॉस्ट स्ट्रोक। एग्जॉस्ट स्ट्रोक में क्या होता है कि हमें गैसेस जो है वो मिल जाते हैं। ये इसका ये इसका सक्शन है और ये इसका एग्जॉस्ट है। ये उसका इंजन का फर्स्ट स्ट्रोक है और ये उसका लास्ट स्ट्रोक है, फोर्थ फोर्थ स्ट्रोक है, ठीक है दोस्तों। तो अभी ये गैसेस जो बाहर जाते हैं एटमॉस्फेयर में, इसकी काफ़ी हाई एनर्जी होती है, उसका एक वेलोसिटी होती है, ठीक है। अभी इसके लिए हमने क्या करता है, हम क्या करते हैं कि यहाँ पे एक इसके लिए टरबाइन इंस्टॉल करते हैं। ये काफ़ी कम्पैक्ट होता है इंजन में, ठीक है दोस्तों। तो वो काफ़ी हाई वेलोसिटी के गैसेस जो होते हैं वो जो बाहर जाते हैं, इसके लिए हमने डायरेक्ट यहाँ पे एक टरबाइन को कपल किया होता है। तो ये हाई वेलोसिटी के जो गैसेस होंगे वो इस टरबाइन के ब्लेड को हिट करेंगे, जिससे ये रोटेट करना शुरू हो जाएगा। और इसका जो आउटपुट होगा वो एक शाफ्ट के ज़रिए से, मतलब ये जब रोटेट होगा तो ये वाला शाफ्ट रोटेट होगा और ये शाफ्ट हमने कपल किया है इस कंप्रेसर के साथ, इस turbocharger के साथ, ठीक है। तो होल सिनेरियो किस तरह होगा कि जब ये रोटेट होगा तो ये रोटेट करेगा इस कंप्रेसर को, ठीक है। जब ये कंप्रेसर रोटेट होगा तो मीन्स ये सक्शन करेगा, इनलेट एयर इसमें आएगी, ये उसको कंप्रेस करेगा, कंप्रेस एयर इस इंजन में आएगी, इंजन को जो है high compress compress air air मिलेगी, जिससे इंजन का पावर इंक्रीज़ हो जाएगा। और इस तरह फिर दोबारा ये एयर जो है, गैसेस जो है ये बाहर जाएंगे, वो इस टरबाइन को हिट करेंगे, टरबाइन रोटेट होगा, वो शाफ्ट को रोटेट करेगा और वो शाफ्ट जो है फिर इसी कंप्रेसर को रोटेट करेगा। तो ये इस तरह एक साइकिल होगी, ठीक है। मीन्स इस turbocharger को, इस कंप्रेसर को चलाने के लिए हम इसी इंजन के एग्जॉस्ट इस गैसेस को हम यूज़ करेंगे। तो फ़ायदा क्या हुआ कि हमें एट the end engine की पावर में इंक्रीज़ मिल गई, मतलब इंजन की एफिशिएंसी इससे बढ़ जाती है। जो मोटरवे पे हम गाड़ियाँ चलाते हैं, हम कहते हैं कि हम गाड़ी को तेज़ भगाएं, तो किस तरह तेज़ भगाएंगे, उसमें एक turbocharger की जो है हम यूज़ करेंगे। turbocharger इंजन की पावर को ज़्यादा करता है। इस तरह हम इस तरह भी कर सकते हैं कि इंजन काफ़ी बड़ा इंजन लगा ले, लेकिन उससे आपका कॉस्ट जो है वो इंक्रीज़ होगा, आपके इंजन में जो है जो उसकी वेट होगी वो भी इंक्रीज़ होगी, वो एरिया जो वो कवर करेगा वो भी इंक्रीज़ होगा। तो उससे हम बचने के लिए हम क्या कहते हैं turbocharger का यूज़ करते हैं। इस तरह जो हम जेट इंजन होते हैं, जो जहाज़ होते हैं, जो ऊपर जाते हैं, जो काफ़ी हाई एल्टीट्यूड पे जाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो उसके लिए वहाँ पे एयर जो है कम मिलती है, हम ऊपर जाते हैं प्रेशर कम होती है, एयर वहाँ पे कम हो जाती है, तो वहाँ पर turbocharger का हम यूज़ करते हैं उस इंजन में, ताकि इंजन का एक तो उसका वेट भी कम हो और उसका जो है कॉस्ट भी कम हो और वहाँ पे इसको मोर एयर जो है मिल जाए, ठीक है। तो इस तरह दूसरा जो है वो है supercharger. अभी supercharger का फंक्शन बिल्कुल same as like turbocharger दोस्तों, ठीक है। दोनों का फंक्शन सेम है, दोनों जो है एयर को कंप्रेस करते हैं, लेकिन इसका मैकेनिज्म थोड़ा चेंज है। वहाँ पे हम एग्जॉस्ट गैसेस से सुपर turbocharger में एग्जॉस्ट गैसेस से टरबाइन को चलाते थे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, supercharger को डायरेक्ट इंजन के क्रैंक शाफ्ट के साथ एक बेल्ट के ज़रिए से कपल करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो वो ये ये क्रैंक शाफ्ट जब रोटेट होगा तो ये बेल्ट इसी इसी सुपर supercharger को रोटेट करेगा, ठीक है दोस्तों। तो होल सिनेरियो किस तरह होगी कि ये supercharger है, ये कंप्रेसर होगा, इसमें एयर आएगी, ये उसको कंप्रेस करेगा, कंप्रेस एयर इस इंजन में आएगी, ठीक है। इंजन को कंप्रेस एयर आएगी तो इसमें एक पावर स्ट्रोक में हमें काफ़ी हाई पावर मिलेगी जो एग्जॉस्ट ये क्रैंक शाफ्ट को रोटेट करेगा, ठीक है। अभी इस क्रैंक शाफ्ट से हमने डायरेक्ट एक बेल्ट जो है निकाली है और वो बेल्ट इसी शाफ्ट के ज़रिए से इस कंप्रेसर को रोटेट करेगा। मींस जब ये रोटेट होगा तो ये बेल्ट भी रोटेट होगी, जब ये बेल्ट रोटेट होगी तो ये इस शाफ्ट को रोटेट करेगा ये बेल्ट, तो ये शाफ्ट जो है इस कंप्रेसर को चलाएगा, ठीक है। तो इनलेट एयर जब आएगी वो कंप्रेस होगी ये supercharger में और वो कंप्रेस एयर इस इंजन में आएगी, तो इससे हमें किया गया हमारा इंजन के पावर पावर स्ट्रोक में इंक्रीज़ आ गई, मीन इंजन की एफिशिएंसी बढ़ गई, ठीक है दोस्तों। तो इसमें भी तीन दो कंपोनेंट होते हैं, एक कंप्रेसर होता है जिसको हम supercharger कहते हैं, दूसरा बेल्ट ड्राइवर होता है। अभी बेल्ट किसी भी किस्म का होता है, वी बेल्ट हो सकता है, स्क्वायर होता है, टाइमिंग बेल्ट हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो ये this is the main difference between supercharger and turbocharger, दोनों का फंक्शन प्रेशर को इंक्रीज़ करना, ठीक है दोस्तों, और इंजन के पावर को इंक्रीज़ करना है। तो अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट में ज़रूर पूछिए। बाकी आप लोग mechanical engineer Ahmad videos channel को सब्सक्राइब कीजिए for more information and for more video. अस्सलाम वालेकुम।